एक एतिहासिक पहल, टैंक वैगन से EBMS का परिवहन प्याला उत्तर भारत का सबसे बड़ा तेल संस्थापन है, जिसकी कुल भंडारण क्षमता 2,20,000 किलो लीटर है, जिसमें से एथनॉल का भंडारण 1258 किलो लीटर है ये उत्तर भारत में पेट्रोलियम पदार्थों की आपूर्ती के लिए एक जीवन रेखा है, अब तक EBMS का परिवहन समस्थ भारत में टैंक लौरी द्वारा किया जाता था जैविक इंधन का प्रयोग बढ़ाने के उद्देश्य से पहली बार EBMS का परिवहन टैंक वैगन द्वारा प्याला से जम्मू के लिए किया गया, जिससे की एक मुष्ट बड़ी मात्रा में EBMS भेजा जा सके टैंक वैगन परिवहन का एक सुरक्षित और किफाइती माध्यम है, इस पहल की वज़ा से हम देश के सबसे दुर्गम स्थलों तक EBMS पहुचाने में कामियाब हो रहे हैं EBMS भरने की प्रक्रिया पूरी तरह से स्वचालित है, जहां हर कदम पर सुरक्षा और गुणवत्ता का बारीकी से ध्यान रखा जाता है उत्पाद की एक रूपता क्रमिक समिश्रण के माध्यम से सुनिश्चित की जाती है भरे हुए वैगन में उत्पाद का परीक्षण कर दस प्रतीशत मिश्रण पुनह सुनिश्चित की आजाता है वैगन में पानी का प्रवेश रोकने का पूरा-पूरा ध्यान रखा जाता है इस पहल के साथ BPCL देश में हर ग्राहक को EBMS उपलब्ध कराने के अपने वादे को पूरा करने में सफल रहा है इस पहल से हम जम्मू, कश्मीर और लद्दाक के केंदर शासित प्रदेशों में प्रती महा एक करोड लीटर से ज़्यादा EBMS उपलब्ध करा रहे हैं भारत सरकार के एक जिम्मेदार उपकरम के रूप में BPCL लगातार स्वास्थिय, सुरक्षा और परियावरण के हितों को ध्यान में रखते हुए अपने तमाम सामाजिक उत्तरतायित्मों का निर्वहन कर रहा है